हेलो एबरीवन वेलकम बैक अगेन तो आप लोगों ने जैसे कि थम्लेंद देख लिया हुआ कि इस वीडियो में हम लोग पर्टिकुलर्ली डिसकस करने वाले हैं कि उत्तरप्रदेश स्टेट का जो कॉंसिरिंग हो रहा है स्टेट कोटा के लिए इस्टेट कोटा 85% फॉर ग जमा करना है तो यह पर्टिकुलर्ली जो रूल से रेगुलेशन है आपको इससे पहले जब हम रेजिस्ट्रेशर का नोटिफिकेशन दिये थे कि रेजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है तब आप लोगों को बोले थे कि ब्रॉस्योर जो है यूपी का वह हम टेलिग्रम च सेक्षन दिखेगा तो वहां कॉंसलिंग अलोट्मेंट पे चेक करोगे तो पहला तीन नोटी सिसी के रिकार्डिंग है और यह ब्रॉस्योर हिंदी और इंग्लिस दोनों में अपलोड किया गया है तो आपको पढ़ने में कोई दिक्कत होगा नहीं और बहुत सिंपल लाग तो लिखा गया है और दूसरा बात एक स्टूडेंट एक पर्टीकुलर किसी दूसरे यूटीब चैनल का हमको व्यूडियो सेंट करके बोरा था कि यहां पर इन्होंने क्या बताया है कुछ दूसरा चीज बताया था और साथ में यहां इन्फॉर्मेशन में थोड़ा कुछ अलग दिया गया ठीक है तो इंटेंशनली कोई भी कि आपको गलत इंफॉर्मेशन नहीं देता है उनसे बाइचांस निकल गया होगा मुझसे ठीक है तो इसलिए तुम लोग को हमेशा हम बोलते हैं कि खुद से ब्रॉस्योर पढ़ो किसी के ओपर डिपेंड मत रहो ठीक है भले ही तुम लोग बोले कि इस पे हम वीडियो बना दे तो हम बना तो दे रहें वीडियो और हम ऐसा कोई मुश्किल बात नहीं है कोई भी तुम लोग वीडियो किसी का भी लेकिन वीडियो देखने के बाद एक बार खुद से कोई भी स्टेट का कॉंसुलिंग को खुद से ब्रॉस्योर पढ़ लिया करो ताकि तुमको पता चले कि कुछ गलती तो उन्होंने नहीं बोल दिया हो तो मेरे सामने किसी दूसरे चैनल का बुराई करने से अच्छा है तुम लोग उतना टाइम एक ब्रॉस्योर पढ़ने में दे तो मुस्किल से एक से दिड़ घंटा लगता है पढ़ने में अच्छा से पढ़ोगे तो जल्दी में पढ़ोगे तो 20 मिन पे तुम निकाल सकते हो लेकिन एक से दिड़ घंटा तुम देही सकते हैं उसको पढ़ने में ठीक है तो उतना कोई मुश्किल नहीं था तो चलो यह सब हो गया इंफॉर्मेशन कि कॉंसलिंग को तुम्हारा कॉंसलिंग है तुम भले किसी दूसरे से कॉंसलिंग पैसा दे करवा ही क्यों ना रहे ह इसका स्टेट कोटा कॉंसलिंग में ठीक है और स्टेट उत्तरप्रदेश का जो प्राइबेट मेडिकल टेंटल कॉलेज है उसके बारे में ठीक है तो यह केवल आपका इंग्लीश में ही नहीं दिया गया है अगर आप वेब्साइट में डाउलोड करके वहां से पढ़ ले मतलब मतलब होता है मतलब होता है मतलब होता अरक्षन मतलब करक्रिया रिजिस्ट्रइशन् NGOs για का सब चाईपर आडशेलिंग प्रो से हमें के ही बोले तुम लोग को छोड़ो जाने दो अब देखो यह जो इंपोर्टेंट है यहां पर एलिजिबिलीटी जो है समझ लोग कि एलिजिबिलीटी पर बहुत इस्टेट को डाउट था कि इस्टेट कोटा जो 85 परसेंट गब्मेंट कॉलेजिस होते हैं उसके लिए कौन से इ अगर आपने यूपी स्टेट से 10 और 12 तो आपको डूमिसाल सर्टिफिकेट रेसिडेंट सर्टिफिकेट का भी जरूट नहीं है आप simple आपका जो 10th और 12th certificate दोनों का हुआ आप वहीं UP से की है तो आपको domicile certificate का भी जरुवत नहीं पड़ेगा और यो आप UP state के 85% quota के लिए आप eligible होगे government seats और दूसरा क्या है कि अगर आप UP state में से बिलॉंग करते हैं आपका घर जो UP state में है बट उतर प्रदेश में है बट आपने 10th और 12th 10th या फिर 12th दोनों कहीं बाहर से किया है कि या किसी 10th या 12th कोई एक बाहर किसी दूसरे state से किया है तो आपको अलग से बनवाना पड़ेगा ठीक है या इस्थान निवास परवान पत्र बोलते हैं तो यहीं वही लिखावा है तो यहां पर देख लिए प्रदेश के राज के छेत्र समस्त मेडिकल डेंटल विश्ट विदाले में प्रवेश हैतु अभ्यरती का उत्तर प्रदेश का मुल लिवा यहां पर दूसरा प्रवेट के लिए अप्लाई करना तो यहां का प्रवेट कॉलेजिस के लिए अलिजिबल है यहां के प्रवेट कॉलेजिस के लिए जरुवत नहीं है प्रवेट के लिए आपको डूमेशा सट्रिवेश जरुवत नहीं होगा और दूसरा क्या है तो वही एंटिए द्वारा जो है अपढ़ लेने बोर रहा है तो अब जल्दी से दूसरा देख लेते हैं कि आरक्षन हां रिजर्वेशन पॉलिसी क्या है यहां पे डिफरेंट सबसे पहले जो है कि अंतर्गति के लिए जाता रिजर्वेशन दिया गया है तो उस पर्टिक्लर कॉलेजिस के बारे में यहां पे नाम दिया गया है सबसे पहले जो है कि अंतर्गत इस्ताफित राज जीर मेडिकल कॉलेज अंबेडिकर नगर कन्नौज जालोन और सहारनपूर में थोड़ा ज्यादा रिजर्वेशन है कुछ क्याटेग्रीज को तो आप यहां पे देख सकते हैं अनुसूचित जाती के लिए 62 सीट से वही औ आप देख लिजिएगा हाँ दूसरा यह पर्टिक्लर स्ट के अलावा भी कुछ कैटेग्रीज को स्पेशल रिजर्वेशन है क्या आपका यूपी में सबसे पहले क्या कैटेग्री है स्वतंतरता संग्राम सेनानी के आशरीतों के लिए मतलब जो फ्रीडम फाइटर का कैट कैटेग्री है उसमें 2% का रिजर्वेशन है दूसरा भूत्पूर सैनी मतलब एक सर्विसमेन में आपका 2% का रिजर्वेशन है ठीक है अब देख लेते हैं और 2-3 रिजर्वेशन है हाँ दिव्यांग अभियारतियों के लिए तो जो पी डब्लूडी के लिए उनका 5% रि 20% बट ऐसा कुछ नहीं कि इसके लिए अलग से रिजर्वेशन होता है फिमेल के लिए उसमें ही इंक्लूड होता है तो फिर इसमें उतना इंपक्त नहीं पड़ता है ठीक है दूसरा यहाँ पर पॉइंट एक इंपॉर्टेंट है इसको आप अच्छा से समझ लिए कि जो आर्थिक रूप से कमजोर मता इडब्लू एस और ओबीसी के सरेनी होता दिनागा जो इडब्लू एस कैटिग्री है और ओबीसी कैटिग्री का सर्टिफिकेट है वह आपका एक अपरिल 2023 के बाद का होना चाहिए तभी वह वालिड होगा ठीक है तो यहाँ पर यह देख ले पर्टिकुलर जो है आपका उत्तर प्रदेश स्टेट का होना चाहिए चलेगा याद रखिए चलेगा यहाँ पर यह देखिए दिव्यांग एवं एंसी को प्रमात पत्र को छोड़के मतलब पी डब्लू डी सर्टिफिकेट और एंसी सर्टिफिकेट है वह सेंटर का भी हो पी डब्लू डी और एंसी सर्टिफिकेट को छोड़के आदर स्टेट का जो मतलब की इसके अलावा जितना भी आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स है वह मतलब की जैसे आपका रिजर्वेशन के लिए तो वह जो है आपका उत्तर प्रदेश स्टेट का होना चाहिए यहीं प तो वहां से आप बनवाईएगा सेंटर वाला भी पी डब्लू सेटिफिकेट काम कर जाएगा यहां पर दूसरा एंसी सी प्रमनपत्र वह भी सेंटर का होगा तो चल जाएगा बट यह सी सर्टिफिकेट होना चाहिए और एट लिस्ट बी ग्रेडिंग होना चाहिए अब द यूजी कॉंसिलिंग द्वारा यदि अपनी श्रेणी अनरक्षित की गई हो तो यूपीए के कॉंसिलिंग है तो पंजीक करन के समय अभ्यर्ति हां यह इंप्टेंट पॉइंट है देख लो यह वाला जो पॉइंट है ना इस्टार मार के इसमें बहुत सारा कुश्चिन आ जया हो रहाता तब उस टाइम जेनरल कैटिगरी इसलेट कर लिया था बट अभी वो उत्तर पुदेश का जो चाहते हैं कि जो रिजर्वेशन कैटिगरी उनका है जैसे कि उनका रिजर्वेशन कैटिगरी फोर एग्जांपल कोई सब्लॉग करते हैं बट वहां पर नीट य का रेश्टेशन में आपने कोई जेनरल सिलेक्ट कर लिया हो बट अभी रिजर्वेशन चाहते हो और आपके पास वो डॉक्युमेंट भी है तो यहां पे आप वो रिजर्वेशन क्याटेगरी चुन सकते हो आप उसके लिए अलिजीबर हो तो यहां पे एक बार पढ़ लेना अब यह डाउट हम क्लेर कर दीढ nous अब यह डाउट के रिलेटिट फिर से मत पूछte नम को कोई बात नहीं अगर डाउट को पूछ लेना वैसा बात नहीं ठीक है तो नीट यूजी के आवेदन के समय उत्तर प्रदेश के आरक्षित श्रेनी के अभ्यर्थी द्वारा यद ज़भग्रेंदी अपनी स्रेनी आनारक्षित जुनी ठीनी आंकित की गई हो। धमाने गानारक्षित when you're inbeeΓ सुमें ऑपनी पंजीकरन अनारक्षित सरेनी के अंतरड़ तो अगर यूपी का माई रिजरेशन कर्सिक्रमेंद इसा करें लेते हैं तो आप उसकी knew ederim पर होंगे फरक नहीं पड़ता कि आपने माँ जेनरल चुनाता है तो बहुत बड़ा डाउट था स्टुडेंट का तो यहां पे आप बोलो इतना का कि यहां पे क्या है यहां पर क कर लिएत यहां पर कर लिए आपना यूजी का जो र wander पर है क्जू करन 다니 भा Quin रनीफ लोग लगाव है यहां पर यहां पर क्रिजेगा अपना नीठ राउड नुग कर समाझत है यह सब आपका डॉक्यूमेंट मुलampa कि आपको जमा करना होगा मतलब कि वह रेस्ट्रेशन का डीटेल से वह सब करने बोल रहा है दूसरा कि आपका जो फस्ट राउंड और सेकंड राउंड का जो स्टेट कॉंसिलिंग होगा उसमें आपको टू ठाउजन रुपीज लगेगा रेस्ट्रेशन फी जोकी नन्रिफं करवाना होता है तो फस्ट और सेकंड रौण दोनों के लिए आपको 2000 रुपीज एक साथ लग जाएगा तो अलग से फस्ट और सेकंड रौण के लिए रिजिस्ट्रेशन नहीं करना है अब फस्ट रौण में अगर 2000 रूपीज का रिफंडेबल रेजिस्ट्रेशन कर सकते तो फर्स्ट सेकंड राउंड ठीक है और लेकिन मॉप अप राउंड में आपको अलग से सभी स्टुडेंट्स को वन ठाउजड रुपीस का रेजिस्ट्रेशन करना होता है ठीक है अब दूसरा क्या है कि यह अब देखो यहां पर यदि अभ्यर्ति यदि अभ्यर्ति प्रतम चक्र की कांसिलिंग हे तो पंजीकरन नहीं करता है तो ऐसे अगर आपने फर्स्ट राउंड में स्टेट कोटा का कांसिलिंग में रेजिस्ट्रेशन नहीं किया तो आप डायरेक्ट सेकेंड राउंड में 2,000 रुपीस नन रिफंडेबल अमाउंट जमा करके डायरेक्ट भी सेकेंड राउंड में आ सकते हो फिर दूसरा क्या पंजीकरन सुल्क नन रिफंडेबल है मतलब जो बूर रेजि मतलब सेकुरिटी डिपॉजिट का बात कर रहा है अपकर आपको हिंदी में प्रॉब्लम हो रहा था हम इंगलिस में बोल रहे हैं और दूसरा इंगलिस में भी ब्रॉस्यों दिया गया वहां से पढ़ सकते हो तो धरोवर धन रासी जमा करने के पूर्व अब्यर्थी अपन अर्यता स्वयम जाच लें मतलब यह वह रहा है सेकुरिटी डिपॉजिट जमा करने से पहले अपना एलिजिबिटी खुद से देख लेना ठीक है दूसरा वह रहा यूपी निट यूजिग यूजिग तो मतलब डिफरेंट क्या सेकुरिटी डिपॉजिट है तो यहां पर प्राइबेट डेंटल कॉलेजिज के लिए वन लाक रुपीज है सेकुरिटी डिपॉजिट ठीक है तो यह देख लेना यदि कोई अभियर्थी राच की है तथा नीजी छेत्र दोनों की प्रकार की सिवतों हेतु हां तो यह बूर रहा है कि आप गब्मेंट और अगर आप कोई स्टुडेंट जो है वो चाहता है कि गब्मेंट कॉलेजिस के लिए भी अपलाई करे और प्राइबेट के लिए तो ज्यादा मॉंट है वो उनको देना पड़ेगा जैसे कि गब्मेंट और प्राइबेट गब्मेंट का 30,000 था लेकिन प्राइबेट का 2 लाक जो डाउनलोड स्लीप जेनरेट होगा उसको डाउनलोड कर लिजेगा ठीक है दूसरा बात और हाँ यहां पर एक कुश्चन आता है कि जो सेकुरिट डिपॉजिट है उसको ऑनलाइन जमा करना है कि ओपलाइन तो आपको टिंसले लेना है इस बार आप सेकुरिट जमा करोगे उसी अकाउंट में आपका वापस रिफंड होगा तो इसलिए अगर आप किसी साइबर कैपे से अगर भर रहे हो फॉर्म तो उनके अकाउंट ऐसा मत कर रहा है कि आप पहले उनको पेमेंट कर दे रहे हैं आप फिर अकाउंट में मतलब कि वहां पेमेंट कर रह ने तो फिर जिस से अकाउंट से पिमेंट होगा उसी में वो रिफंड जाएगा फिर यह इस बात का ध्यान रखना फिर रिफंड आता नहीं है और आप लोग बोलते रिफंड क्यों नहीं है या तीक है और दूसरा क्या है धरोवर धनरासी जमा करने के पच्छत अभियर्ति क कोई भीिज़ान अवंटित नहीं होती है तो आपको सेक्रण सेकें राओन म्हों प्रव कॉलेजिज क्यों यह बॉल रहे हैं कि राज क्यों राप्त अब्यर्ती द्वार्ण के hyped ने तो अगर आपको कॉलेज में आडमिशन ले लेते हैं और उसके बाद आपको रिफंड हो जाएगा अगर आप कोई राउंड का कॉंसलिंग का मतलग कि रूल ब्रेक नहीं करते हो तो वहीं दिखावाए कि राज के नीजी छेत्र के मेडिकल कॉलेजों डेंटल कॉलेजों में Dwara के अगर्तान के पश्चात प्रवेश प्राप्त नहीं किया जाएगा अवंटन का मतलब होता है Allotment और प्रवेश मतलब तो जानते हो प्रवेश का अडिमसन बोल रहे है जाएगा तो उनकी धरोवर धन्रासी जब्त करी जाएगी मतलब ये बोल रहे है कि अगर आपको All अलॉटमेंट होता है ठीक है अलॉटमेंट होता है और उसके बाद आप उस कॉलेज में अडमिशन ने लेते हो तो सेकृरिटी डिपॉसित आपका गया वापस नहीं मिलेगा मतलब फॉरपिट हो जाएगा जब्थ हो जाएगा तो यह इसका बात ध्यान रखना अलॉटमेंट अगर तुम सीट में रिपोर्ट नहीं करते है अडमिशन ने ले तो तुम्हारा सेकृरिट डिपॉसित चला जाएगा अब दूसरा हां ओनलाइन अभी लेको को हां तो यहां पर पहले क्या करना हो तो देखो तो तुम रेजिस्ट्रेशन किये रेजिस्ट्रेशन अमाट द तुम अपना डॉक्यमेंट्स अफलोड करोगा ठीक है तो उसके बाद तुम्को बहुत सारा नोडल जाना प्र जाना पड़ गा लेगा बट अगर पुछ होता है कभी कुछ केस में की डॉकिमेट कुछ प्रवल्म्हा आता है तब वह अलग से बुलाते हैं कि आपका पेपर वेरिकेशन में वो ऑनलाइन ही होगा मतलग कि choice billing के पहले का बात बता रहा है ठीक है बाद में तो रिपोर्ट करने में original document लेके तो आपको जाना ही है ठीक है तो यही बोल रहा है कि online अभी लेखों का सत्यापन online document verification यूबी नीट-वीजी के अंतरगत कॉंसिलिंग में प्रतिभाग करने वाले अभ्यर्ति के सैक्ष्णिक अभी लेखो का सत्यान ओनलाइन किया जाएगा तो यह देख सकते हो यहाँ पर यही बोला कि सबसे पहले क्या कॉंसिलिंग प्रक्रिया यहीं पर आप आते हैं जो तुम लोग को परिशान क्रतियों कि राउंड वाइस क्या दिक्कत हो रहा है तो सबसे पहले यहां पर हम बता दे रहें पढ़िके और एक बार समराइज भी कर देंगे लास्क में जैसे तुम प्रॉब्लम ना हो सबसे पहले धरोवर धनरासी जमा करने के पश्चाद अब्यर्ति को चॉइस पिलिंग के पश्चाद चॉइस लॉक हाँ यहां पर देखो यह भी इंपोर्टन पॉइंट है स्टार मार्ट जो एमसी सी का कॉणसिलिंग से डिफरेंट है एम सी सी का जो ऑल इंडिया कोटा कॉंसिलिंग होता वहां पे आपको चॉइस फील करने के बाद अगर आप चॉइस लॉज नहीं भी करते हो तो बाद में वह आटोमेटिक चॉइस लॉक हो जाता है बट यहां पर लिखा गया है स्ट्रिक्टली कि चॉइस फिलिंग करने के बाद आपको चॉइस लॉकिंग करना एसेंसियल है जरूरी है अगर चॉइस लॉकिंग नहीं करोगे तो आपको में डालोगे और जो इस्टेट मेरिट लिस्ट है उसके हिसाब से अलॉटमेंट होगा प्रतम चक्री की कॉंसिलिंग द्वारा आवंटिच सीट पर अभ्याति को प्रवेश प्राप्त करना अनिवार होगा अन्यथा कि स्थिति में जमा की गई धनरासी धरोवर धनरासी जाके रिपोर्ट नहीं करते हो तो आपका जो सेकुरिटी डिपॉजित है वह फॉर फीट हो जाएगा जब्त हो जाएगा जबकि ऑर्ल इंडिया कॉंसिलिंग में ता फर्स्ट राउंड में फ्री एक्जीट था कि अगर फर्स्ट राउंड में आप अडमिशन नहीं भी ल में प्रतिभाग करते हुए तो मतला आपको सीट अलॉट हुआ फिर भी आप फर्स्ट राउन में अडमिशन ने लेते हो तो आप सेकेंड राउन में पार्टिक्सिपेट कर सकते हो नो डाउट बट आपको फिर से के वह सेकुरिटी डेपॉसित जमा करना होगा थर्टी कि अवयरति फिर से आपरे लिए बैबंट बैबकुर्स एक फिर से पर्सेंट में प्रति रस्ट प्रति टे सब्सक्राइब करने क्या से नहीं है प्रस्वक्ता सकत्व है फिर भी तुमनों को डाउट रह जाता है कोई नहीं होगा तो पूछ लेगा ठीक है दूसरा अब यह तो पॉइंट बता दिये ना अब दूसरा हाँ यह देखो पुन्रा अवंटन के हेतु अभियर्थी हाँ तो यह अप्ग्रेडेशन के रिलेटेड रहे इंफॉर्मेशन ठ हो जाता है और आप वहां जैक के एडमिशन लेटे हैं और वहां जैके बोलते हूं कि करना है तो आप डिफररणगेज्ज फिलिंग ॡालते हो ठीक है और आपको second round में अफ्ग्रेड हो जाता है ठीक है college अगर आपको अप्ग्रेड हो जाता है तो college अप्ग्रेड होने के बाद आपको second round का जो था आपका college वहाँ पर जाके admission करवाना होगा और जो first round वाला college था वो automatically cancer हो जाता है तो आपको फिर वहाँ पर जाके second round वाला college अप्ग्रेड हुआ है वहाँ के admission करवाना होगा ठीक है तो वही बोला गया है कि यहाँ देखलो प्रथम चक्री की counseling से प्रवेशित ऐसे अभ्यरति जिन्हें दूत्य चक्री की counseling में अभ्यरति पुन्रा अवंटन मत्त अप्ग्रेड नहीं होता है तो आपका जो first round का seat था वो safe है वो आपके पास रहेगा कोई दिक्कत नहीं उसमें दूसरा point यहाँ पे क्या बोल रहा है कि पुन्रा अवंटन हेतु अभ्यरति प्रथम चक्री की counseling से प्रवेशित सीट का विकल्प दूत्य चक्र में ना भरे य तुमारे लिए प्रेफरेंस बेट टालना और जो सीट पे तुम अभी हो जो college में उसका नाम तो फिर से बिल्कुल मत डालना क्योंकि अगर उसका नाम तुम फिर से डालोगे और वही college तुमको फिर से अलॉट हुआ तो तुमको फिर से admission करवाना होगा सारा paper document फिर से submit करव student का doubt आ रहा था तो इसको हम तो clearly समझा रहे हैं और तुम एक बार नहीं समझना फिर से repeat करके देख ले ना बट हम इसमें ही बता दे रहे हैं मौप अपर राउंड हे तू वही अभ्यर्ति आ रहे होंगे मतलब eligible होंगे जिन्हे यूपी नीट यूपी के state counseling में प्रथम एव स्टेट कोटा का मौप अपर राउंड है यूपी स्टेट के लिए तो स्टेट कोटा मौप अपर राउंड में वही student eligible होंगे जिन्हें first round of counseling और second round of state कोटा मतलब first round और second round state से कोई भी seat allotment ना हुआ हो तभी आप मौप अपर राउंड में आएगा वो depend नहीं करता है कि आप आपने admission लिया हो कि नहीं लिया हो आपको अलोट हो जाता state कोटा से first या second round के counseling में यूपी स्टेट में तो आप मौप अपर राउंड में eligible ही नहीं होगे participate नहीं कर सकते हो तो इसका बात का ध्यान रखना दूसरा ऐसे अवियर्थी जिन्होंने प्रत्थम वाद दित्वे च सब्सक्राइब कर सकते हैं तुम अगर फर्स्ट या second round में रिजिस्ट्रेशन नहीं कियो हो तो डायरेक्ट मौप अपर राउंड में भी आ सकते हो तुमको रिफंडेबल रिजिस्ट्रेशन अमाउंड मतलब यह नाद रिफंडेबल रूपी रिजिस्ट्रेशन फी जमा कर या दिचुट्य कौशलिओ रिफ्सक्राइब आर्फ्सक्राइब या फिर ओल्लिया कॉनसलिंग से या कोई other इस्टेट का कॉंसलिंग में इससे पहले का कॉंसलिंग में कहीं पे उन्होंने प्रवेसित ऐडबिसन लिया हो वो मौपप राउंड हे तू आर ये नहीं होंगे एक बार फिर से इसको पता दें मौपप राउंड में कौन से student eligible नहीं होंगे मौपप राउंड में वो student eligible नहीं होंगे अगर आपको state quota UP state से first round या second round में अलॉट हुआ है कोई सीट वो फरक नहीं पड़ता आप वहाँ admission लेते हो या नहीं लेते हो आप eligible नहीं हो मौप राउंड में दूसरा अगर आप all India quota quota या किसी अधर state counseling में इससे पहले कहीं college में आप admission लेते हो अल इंडिया कॉंसिलिंग में क्या रूल है कि मतलब कि वहाँ पर क्या अगर वहाँ पर admission लेते हो तब यहाँ पर यहां पर आपको मौप राउंड में अगर फर्स्ट राउंड और सेकंड राउंड में college अलॉट भी हो जाता है तो को यहां पर eligible नहीं होगे मौप राउंड में अब इतना समझा दिये हैं अब क्या बोले अगर तुमको फिर भी डाउट है भाई एक बार rewind करना फिर से देखना फिर भी डाउट हो जाए comment कर रहे ना comment नहीं करोगे टेलीग्राम प्याजाना टेलीग्राम चैनल का लिंक हम डिस्क्रिप्सेंट आज़े वहां पूछ ले ना Instagram से भी पूछ सकते हो तुम लोग कॉंसलिंग चल रहा है तो कॉंसलिंग में कोई गलती नहीं होना चीए इस दिये हम यहां पर इतना तुम लोग कर रहे हैं क्योंक मौपव राउंड से अवंटित अभियर्थियों को प्रवेश के समय समस्त स्यक्षिनिक जाती प्रमानपत्र हमावई बोल रहा है कि आपको जो डॉक्यमेंट में अगर मौपव राउंड में आडमिशन हो जाता है तो आपको फिर ओरिजिनल डॉक्यमेंट से लेके जाके जीट कनवर्जन का दिया गया डिटेल यहां पर पढ़ लो कि स्टेट कोटे के आरक्षित स्रेणी के सीटो का आमेलन मौपव राउंड के दौरान किया जाएगा आरक्षित स्रेणी मतलब रिजर्वेशन कैटिगरी के अभियर्थि को आवंटन के उपरांद मतलब उनका अ होने के बाद मौपव राउंड में उपरांद अगर कोई रिजर्वेशन के कैटिगरी का कोई सीट बच जाता है तो उसको कनवर्ट कर दिया जाएगा वो कनवर्जन क्या है वो दिखा देंगा अब फिर उसमें उस कैटिगरी का स्टुडेंस को भी ले लिया जाएगा को यहां पर देख सकते हैं अगर कोई सीट बन जाता है तो उसको सी में कर दिया जाएगा और उसमें अनौट में नहीं है फिर भी कोई को प्रॉब्लम हो तो पूछ ले ना आ हैं मेर्ट यू ठीक है दूसरा क्या है कि गवर्मेंट के मेडिकल को डेंटल कॉलेज तो यह क्या है प्रवेश प्रक्रिया आब क्या था वो चौन सेरा को प्रवेश समझें गए हो कोई दिखकत थीक है अब फिर भी कोई कॉई डाउट हो तो पूछ लेना यह यात से थीग है दूसरा क्या है की यह देख लो एक कि राज के मेडिकल आवांटी तो प्रवेश प दूसरा पॉइंट के लिए उसके लिए दल सेंटर बना गया तीके और थी सटर नीजी छेत्र के प्रवेस हेतँ निदारित बुरा प्रवेत्च मेडिकल को नोडल сेंटरा में जाणा आपको जो भी नोडल सेंटर बनाया गया है वो नीचे डिस्क्रिप्शन नहीं यह दिया गया पढ़ देना आप ठीक है और दूसरा नीजी छेत्र के अब दूसरा यहां पर इंपॉर्टेंट का यहां पर चाहिए होगे जिसके बिना आपका कैंसर हो सकता है और इजनल फॉर्मेट में क्या डॉक्यमेंट कंपल्सर ही है तो प्रवेस के समय निमलिखित मूल मतलब ओरिजनल अभी लेको डॉक्यमेंट का सत्यापल वेरिफिकेशन आवंटित कॉलेज नोडल सेंटर पर अभ्यरती द्वारा स्वयम उपस्तित होकर कराया जाएगा ठीक है अब दूसरा बात सबसे पहले आपको क्या चाहिए आवंट्र मतलब अलॉटमेंट लेट प्रमान पत्र अगर आपके पास 10-12 का सर्टिपिकेट भी है तो भी चाहिए वो 10-12 मतलब जीतना भी डॉक्यमेंट है ना इसको सारा लेकर जो मांगे देना दूसरा क्या समान निवास प्रमान पत्र अगर आपने 10-12 यूप से बाहर से किया तब आपको यह निवास प्रमा मूल रूप बता ओरिज्ञल डॉक्यमेंट होना चाहिए एवं उसका स्व प्रमानित छाया प्रतियों के साथ जमा कराना आनिवार योगा मतलब यह बोरे और सेल्फ असेस्टेड फोटोकपी सेल्फ फोटोकपी का मतलब ऑरिजणल डॉक्यमेंट का जेरोक्स करवा लेना उस प्रवेश के समय मूल अभी लेखन में ना होने के सत्यापन में अभी लेख गलत पाई जाने पर आवेंटा मतलब वही बुर रहा है कि अगर आपका प्रवेश के साथना इसके अनुसारी होगा कोई कोट का केस का आया होगा आपका हीरिंग तो यहां पर पढ़ लेते हैं ठीक के संबंद में सासना इसके अकॉर्डिंग ही सारा रूल्स और रिगलेशन होगा फ्रस्रा ज्याक पत्र देने हो तो वही अभ्यार्ती अर होगे अलिजिबन होगे जिनके द्वारा आवंटन के परशात प्रवेश प्रक्रिया पूर्ण की गई हो जिस कॉलेज नोडल सेंटर पर संपन की गई हेज नोडल सब्सक्राइबकंद प्रबार अधीकारी समझ यूंद ट्याग पत्र के पोटल पर अंतरगत अपडेट करेंगे और पोटल अपडेट किये गया तयाग पत्र की मान्य होगा और दूसरा कि आपका किसी भी आन्यमाध्यम से प्रेसित किया गया त्याक पत्र मानने होगा तो यह बोरा है कि जब आप सीट छोड़ोगे तो यह आपका काम नहीं है वो अपडेट करना है वेब साइट में उसके बाद ही आपका रिजिगनेशन मानने होगा अब यदि कोई अपर्थम चक्री की कॉंसिलिंग से आवँनटीत होकर प्रदेश के किसी भी राजके नीजी छेत्र की डेंटन कॉलेज की सीट पर प्रवेस प्रवाद कर लेता तथपस्चांट वाफ प्रदेश की अब्रदेश की प्रथम कॉंसिलिंग से सीट के से त्याग देना चाहता है तो ऐसे अब्यर्थी द्विती कॉंसलिंग की च्वाइस फिलिंग से दो दिन पहले छोड़ सकता है वो अपनी सीट से त्याग पत्र दे सकता है ऐसे इस्तिती में अब्यर्थी द्वारा जमा की गई धन रासियों यह बोल रहा है कि देखो अपग्रेडेशन जो है फर्स्ट राउन्ड में तुम अप रिपोर्ट की और जो कि कॉलेज आट रिपोर्ट की और तुम अपग्रेडेशन के लिए बोले हो और सेकेंड अंब को भी काईसरह उता है वह उती क्या हो रहा है तुम चाहते हो कि रिजाइं करना उससे तो तुम आगर रिजाइन करते हो उस seat को ठीक है उस seat को अगर तुम resign करते हो तो resign तुम second round का choice filling होगा second round का choice filling से दो दिन पहले ही तुमको resign करना होगा ठीक है तो resign करने पे तुम्हारा जो है security deposit जो है वो जब्थ हो जाएगा और कुछ नहीं ठीक है और दूसरा का बात क्या बोल रहा है जो counseling process है वो तो तुमको हम अलग से पहली समझा दिए अगर वो में कोई doubt है तो back करो वहां जाओ कोई दिक्कत है यह resignation process है यह अलग चीज है वो counseling process अलग चीज है दोनों को mix मत करने तो confused हो गए दूसरा क्या प्रथम चक्र से प्रवेशित कोई अभ्यर्थी यदी निर्धारिक ती थी वह समय के पश्चात मतब यह बोरा है कि जो resignation time दिया गया उसके बाद अगर कोई resign करता है second round of counseling के बाद तो second round of counseling का जो rules and regulation है वो मानने होगा दूसरा राज के छेत्र medical college हो प्रदेश की द्वित्य चक्र की counseling समाप्थ होने के पश्चात प्रथम एवं द्वित्य चक्र के प्रवेशित किसी भी अभ्यर्थी की seat रिक्त करने की अनुमती नहीं होगी फिर भी यदी अभ्यर्थी मौपब चक्र के से दो दिन पूर्वक अपनी seat से त्याग पत्र देता है तो अभ्यर्थी द्वारा जमा की गई धरोवर दनराशी तता समझ सिक्षन सुल्ख जब्त किया जागा तो मतलब government medical college या dental college में आप admission लेते हो और second round counseling हो जाने के बाद आप अपना seat से resign करते हो तो उस case में मतलब second round का counseling हो जाने के बाद अगर आप अपना seat छोड़ते हो तो आपका उस case में जो security deposit है वो आपका forfeit हो जाएगा और साथ में जो है आपका जो मतलब counseling के बाद तो सेम रूल है आपका जो security deposit है वो जला जाएगा और जो entire आपने जो fees भरा था यह देखे तद समय के एक तो कौन सा धरोवर धन्रोशी security deposit जाएगा और आपका सिक्षन सुल्ख का 50% कितना 50% तो government colleges को छोड़ते हो second round of counseling मतलब admission ले लेने के बाद second round of counseling से छोड़ते हो तो आपका security deposit और जो आपने fees जमा किया होगा वो चला जाएगा प्राइबेट मेडिकल कॉलेज को second round of counseling के बाद छोड़ते हो admission लेने के बाद तो आपका security deposit जाएगा और साथ में 50% जो उसका fees होगा प्राइबेट मेडिकल कॉलेज का वो आपका जब से जाएगा 50% लोटा दिया जाएगा दूसरा क्या बोल रहा है कि राच्किय मेडिकल कॉलेज हेतु प्रथम चक्री की counseling से प्रवेशित अभ्यर्ति यदि दित्य चक्री की counseling में पुना रंटन होके पश्चात प्रवेश नहीं लेता है ओ हां यहां पर ठीक है यही अप्ग्रेडेशन से लेटर है कि यह बोल रहा वो चला जाएगा ठीक है और साथ में जो तथा समझ सिक्षा सुल्क जब्द कर लिया जाएगा मतलब सेक्षा सुल्क जो था वो भी चला जाएगा तो अगर सेकेंड रं में अप्ग्रेड होता है कॉलेज तो ले रेना मेरे हिसाब से ठीक है दूसरा बट आपका डिसिजन आपके उपर है नीजी छेत्र के मेडिकल डेंटल कॉलेज है तू चक्र कॉंसिलिंग यादी चक्री कॉंसिलिंग वही सेम रूल है यहाँ पर कि अगर आपको सेकेंड राउन में अप्ग्रेड होता है प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में तो आपका वह सेक्रिटी डिपॉस प्राउन के बाद अगर तुम रिजाइन करते हो तो आपको एक लाख रूपिया याजा मतलब कि क्या है आपका यह पेनल्टी देना पड़ेगा और साथ में जीतना भी आपका जो आपके सेक्रिटी डिपॉसिट तो जाएगा ही और आपने जो भी जमा किया था आपका फीस गब्रेंट मेडिकल कॉलेज के लिए वोच रा जाएगा तो यहाँ पर पड़ लीजे एक बार पड़ राज के चेत्र के मेडिकल देना पड़ेगा और आपका जो सेक्रिट डिपॉसिट वो भी चल जाएगा अगर आपको इससे पहले सेक्रिट डिपॉसिट लोटा दिया गया था तो आपको फिर से जमा करना पड़ेगा वो पैसा ठीक है अब दूसरा गया सेम प्राइबेट मेडिकल डिंटल कॉलेज के लिए कि अगर आप मॉपव राउंड के बाद छोड़ते हो तो कम्प्लीट फीस आपको चला जाएगा धरोवर धनरासी और सिक्चिकित्सा सिक्चा को देना पड़ेगा डिमांड आपके फॉर्म में और आपका जो फीस है पूरा फीस है आपको जब्त हो जाएगा तो नीजी छेत्र के मेडिकल डेंटल कॉलेज मॉपव राउंड के पश्चात आत्वा पार्टिक्रम पूर्ण करने के पूर वहां तो यहां भी मॉ सिक्षन सुल्क संबंदित डेंटल कॉलेज का दे होगा तो धरोवर धनरा से आपको वह सेट्र कोई देखा तो इसी रिए बोलते कि इसमें पूछते कि भाईया हम पार्शियल ड्रॉपल ले मतला यूपी स्टेट में कोई कॉलेज में अडमिसर लिए हैं और आप पढ़ र चोड़ना है तो यहां पर रूल यह देख लो बाबुतुन कि जो तुम्हारा जो फीस था वह चला जाएगा ठीक है जो तुम जमा किये तो यह अगर तुम दे पा रहे हो तो तुम पार्शियल कर सकते हो ठीक है अब नेक्स्ट आजो यह क्या है अनिवारी सास की सेवा बॉ सर्विज बऌन्ड है मतबर 2 साल अपको उनका गर्मनेंट को सर्विस देना पड़ेगा और अगर आप बॉंड नहीं करना जाते होग zar तो आपको पनल्टी भरना पड़ेगा ब्साव करी Time को तो आपको salary मिलेगा याद रखना तो यहाँ पर आपको कहाँ पर काम PhD में भेजेंगे junior resident के तरह आपको service मिल जाएगा दो साल के लिए ठीक है अगर नहीं करना चाहते हो तो 10 लाग का आपका penalty है ठीक है अब दूसरा बात हाँ यह help डेक्स है कि अगर आपको कोई problem होता है particular इतना समझाने के बाद FAQ उसके बाद भी कोई दिक्कत होता तो यह यहाँ पे जो information दिया गया है इनको आप contact कर सकते हो ठीक है इन सबको आप contact कर लेना यह number दिया गया है email id दिया गया है तो यह सबको तुम आप contact कर सकते है को रोके वह है screenshot अरे screenshot क्यों लोग है तुमको बोले ना ब्रॉस्यर पढ़ो जाके बॉक्स जाके पढ़ लो दूसरा हाँ यह नीजी शेत्र प्राइबेट मेडिकल कॉलेज का नोडल सेंटर सब है देख लेना कोई दिक्कत नहीं है इसमें ठीक है समझने में कोई दिक्कत नही हो कि इस्क्रीन शॉट ले लो कि यह मतलब यह गंवर्मेंट डेंटल कॉलेज है एक ही है अब यह प्रैबेट कॉलेजिस है देख सकते हो और यह प्राइवेटेंटल कॉलेज है देख लेना य सेंटर का भी चलेगा यूपी में यूपी इस्टेट का हो ना चैक है यह तो इसेंटर है जहां पे तुम रुभा सकते हो और क्या है यह आपका बांड है यही वाला agreement आपको फिल करना होगा ठीक है और क्या बचा है और कुछ नहीं बचा है आप तो यह एक इनफॉर्मेशन पुलिटिंग जो नीट यूजी का था वह से को पेस्ट कर दिया कॉपी-पेस्ट यहां पर यहां पर यह सबसे प्यारे आपको को वो रिच्टुरेशन के बाद रिच्टुरेशन करना होगा वह टू थाउसन रुपी न रिफंडेबल जो है फिर सेक्रूटि डिपॉसिट जमा करना होगा सेक्रूटि आप एक नोडल सेंटर चुनना होगा वह ओन्लाइन ही तुमारा डॉक्यूमेंट बिदिक्रिवाई कर इसे के साथ ये वीडियो को यहां पर खतम करते हैं बहुत लंबा हो गया ठीक है बट्ट वीडियो को पूरा देखना कोई डाउट हो तो एक बार जी एक बार पहले घुड़ाय। और भी बहुत सारे स्टूडेंट है वहाँ पे इसी तरह का डाउट पूछते रहते हैं तो भारा भी डाउट साथ में क्लिर हो जाएगा ठीक है प्रफड़ी